आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विग्यान, भौतक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन की फोडों खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ। अभी डाउटनेट करे तो इस question में हमें क्या दिया है कि कोई वस्त हो एक समान तॉरण से गतिसील है तो उसमें सरर देखा के अने दूस गतिसील वस्त के समय वेग ग्राफ के समय अच्छी के बीच गहरे गए छेतर का छेतर फल उस अंतराल में वस्त द्वारा तही की गई दूरी के बराबर होता यह हमें दिखाना था तो जैसा कि पता अगर एक समान तॉरण होगा अगर यह हमारा तॉरण क्या है एक समान तॉरण है तो अगर इसका हम वेग एक समान तॉरण है मतलब कि जो तॉरण का डिफिनेशन होता है क्या होता है दूरी वेग परिवर्तन की दर हमारा क्या कहलाता हमेशा है अगर एक समान होगा तो हमारा दूरी परिवरतिन फную जो आ रहा हगा हम यहां आने वाली होगी हमेशा एक समान होगी तह नहीं हमारा चाहेगा हमारा होता है zap की लिए सेम रहता तो तोरड क्या रहता एक समान नहीं एक बार तोरड एक आता, एक बार चार आता, एक बार छे आता, तो हमारा एक समान तोरड नहीं हो सकता था, तो इसके लिए क्या होगा, जो हमारा वेग परिवर्तन होगा, तो क्या होगा, एक समान होना चाहिए, तब ही हमारा तोरड क्या होगा, एक समान होगा, तो अगर हम एक समान वेग परिवर्तन का ग्राफ खीचेंगे तो कुछ इस तरह से बनेगा, यहां पर हमने किया वेग और समय का ग्राफ बना लिया, अब यहां से हम देखेंगे वेग और समय का ग्राफ बनाया है, इस तरह से आएगा, अगर इस तरह से ग्राफ होगा, तो हमारा क्या रहेगी हमेशा समान रहेगी यहां से ग्राफ कीचेंगे किसी भी बिंदु को मिलाएंगे तो यहां से जो वेग परिवर्तन आने वाला यह वैलू यह दूरी हमेशा क्या होगी सब के लिए समान होने वाली है तो यहां से कहेंगे अगर वेग परिवर्तन समान होगा तो हमारा तो यह वी किया होगा एक समान रहेगा तो वेग परिवर्तन का graph हमने बना लिया अब वीटी graph हमारा आ गया अब इस question में हमसे पूछा जा रहा है कि समय अच्छ के बीच जो समय वेग होगा समय ग्राफ हैं समय अच्छ के बीच वेग और समय अच्छ के बीच घिरे छेतरफल उस अंतराल में वस्त दौरा तही की गई दूरी के बराबर होता है तो हमने किया कि आप वेग और समय का ग्राफ बना लिए कैसे बनाया कि कोश्चन में कहा गया था एक समान तोरड था तो जो हमारा वेग होगा वेग समय में जो हमारा वेग का ग्राफ आएगा एक सीधी रेखा है कि जो ये रेड कलर वाली रेखा है अब कोश्चन में कहा जा रहा है कि इसके कुछ समय नंत्रान में जो वेग और समय का ग्राफ है अगर इसका छेतर फहल आप टी सेकेंड चल ले यहां से turmeric क्या किया टी सेकंड वरस्त हमारी चल लुख अधर जीरो था गराफ का वह घ्राइवा गरु जीगें दूरी के बराबर होता है यह हमय को दिखाना से औरा हम निकालेंगे अगर हमारी यह क्या है ट्यहार हमारा क्या है ट्य है पूरा हमारा व है चुंकि यह अपन हमें व श Series की माना थो ब्राबर J då समय अच-कर और वेग अच-पे- तो यहां से देखेंगे हमारा क्या होता है आधार गुड़े आधार क्या हो जागा इसका टी है और उचाई क्या है वी है तो यहां से जो छेत्रफल की हाफ टी इंटू वी यह चेत्रफल हमें दिखाना है कि यह चली गई दूरी के बराबर हो जाएगा दूरी क्या होता है तरह से लिख सेखते हैं, V.dt वराबर क्या हो जाएगा तौन को समा कलन करेंगे, धेक्स बराबर से x में हम समा कलन कर देते हैं, कहीं समा कलन कर देते हैं थो हम 0 से यहाँ पे t बराबर small t तक इसका समा कलन करेंगे तो t बराबर हमारा क्या हो जाएगा small t तक इसका समा कलन कर देंगे तो यहाँ से dx का समा कलन क्या होता है x होता है x को 0 से और x तक अगर समा कलन करेंगे तो इसकी बल्यू आजाएगी यहांसे V हमारा नियत है DT का समा कलन हो जाएगा T और T को कहां से समा कलन करना 0 से T के बीच में हमने यह क्या लिया हमने अपने उसकी limit को लगा दिया तो यहांसे हमारा क्या जागए हमारा capital X आ जाएगा यह हमारा capital X क्या होता है दूरी होता है v into t के बराबर आजएगा small t के तो जो हमारा दूरी होता है क्या होता है vague into समय होता है तो यहां से यह जो हमारा समी कर लिखा हुआ है कि यह जो dx होता है dx बराबर v dot dt तो यहां से अगर हम limit लगाएंगे t बराबर 0 से t बराबर t second ते यहां कि हमारा क्या होता है? Dx होता है, तो यहांसे dx की value, गर इसको हम religious क्या हमारी आ जाएगी, V into dt, इसको क्या करेंगे? 0 से t, क्योंकि हमारा t tracking t भरावर 0 से टी बराबर टी सेकंड अगर समा कलन कर देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा वस्त द्वारा चली गई दूरी होता है अच्छा हमें पता है कि एगर टी बराबर जीरो से यहां से टी बराबर जीरो से टी बराबर टी तक हम पहुंच जाएंगे तो वस्त की चली गई दूरी क् जो समा कलन कर दें कि यह चेतरफल होगा हमारा वस्तकी चली गई दूरी दिखाता है तो इसको अगर कहीं समा कलन होता है तो हमारा क्या होता है यह हमारा छेतरफल लिखा होता है मतलब कि जो हमारा छेतरफल होगा वी और डीटी कर्व का समय और वेग का क्या कहलाएगा चली ग कहते है चे तरफल निकालना कहते हैं तो गहां से हमेंगे की टी वराबर जीरो से टी वराबर टी सेकेंड तक हम एक हम पूरे चेत्रफल का v है हमारा वेग का graph है वेग का और समय की graph में अगर पूरा चेत्रफल निकाल दें तो हमारा क्या होगा चली गई दूरी के बराबर हो जाएगा तो है हमें इस question में दिखाना था कि जो च्हेतरफल होगा V और T 라는 के बराबर हो जाया है तो यहांसे हमारा विद्ध सामा कलन करेंगे तो यहांसे हम देखेंगे भी गया है कि उस अंत्राल में वस्त द्वारा तय की गई दूरी के बराबर हो जाएगा तो जो इसका छेत्रफल होगा यह हमारा क्या हो जाएगा छेत्रफल टी बराबर जीरो से टी बराबर टी सेकेंड तक वो क्या हो जाएगा दूरी के बराबर हो जाएगा एक समारा यहां वह ब्रेकेट के अंदर ये क्या होता है पूरा छेतरफल होता है किसी भी वह स्थुका अगर उसका हम समा कलन करते हैं उसके वह हम लगा देते हैं लिमिट टी वराबर जीरो से टी वराबर कुछ मालों पांच सेकेंड तक इसके अंदर कुछ भी लिखाओ डीटी लिखाओ तो वच्छाप करें अपने सारे डाउट्स आठ चार्सो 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 पर